सुबह सुबह काफ़ी काम होता है, हमें समझ नहीं आता क्या करें क्या ना करें, तो ये रेसिपी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी। काफ़ी शानदार ये रेसिपी है, वेजिटेबल्स हैं और पोहा वैसे भी काफ़ी फाइब्रस होता है, जो बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए काफ़ी हेल्दी है। तो पोहे के साथ वेजिटेबल का ये कॉम्बिनेशन आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसके लिए वीडियो पूरा से पूरा ज़रूर देखें। रेसिपी अच्छी लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए रेसिपी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपका जो बेसिक Ingredients है वो है सब्जियां। सब्जियां आप ढेर सारी इसमें डाल सकते हैं। देखिए मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिए है, जैसे gajar, स्प्रिंग ऑनियन जिसको हम लोग प्याज कली बोलते हैं, आलू, मटर, शिमला मिर्च, बीन्स और paneer. सारी सब्जियों को अच्छे से कट कर लेना है और फ्लेवर के लिए आपको ले लेना है rayi, hari mirch, अदरक कद्दूकस किया हुआ और करी का पत्ता। करी का पत्ता ज़रूर लेना चाहिए, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। मिर्च आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले लें। मैंने यहाँ पे दो hari mirch को बीच से चीरा लगाकर ले लिया है और ले लिया है एक कटोरी पोहा। अब हम आगे बढ़ेंगे और गैस पर रख देंगे कढ़ाई गर्म होने के लिए और डाल देंगे एक छोटा चम्मच घी। मैं सारी कुकिंग घी में करूँगी। अगर आपको घी नहीं यूज़ करना है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल जो आप यूज़ करते हैं ले सकते हैं, पर घी में और भी हेल्दी हो जाएगा और टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है, तो मैं घी में ही बनाऊंगी। एक छोटा चम्मच घी डालने के बाद हमने जो दो hari mirch लिया था उसे फ्राई कर लेना है। अगर आप ज़्यादा hari mirch ले रहे हैं तो आप ज़्यादा hari mirch को भी फ्राई कर लेंगे, पर बीच से चीरा ज़रूर लगा लें, नहीं तो hari mirch फ्राई करते समय फटने लगेगी, जिससे आपको नुकसान हो सकता है, आपको जल भी सकते हैं। तो आप क्या करें, बीच से चीरा ज़रूर लगा लें, उसके बाद लंबी लंबी hari mirch को फ्राई कर लें। इससे देखने में काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी ज़बरदस्त बनती है। अगर आप hari mirch छोटे-छोटे पीसेस में कट करके डालना चाहें या फिर पेस्ट डालना चाहें वो भी कर सकते हैं, पर इस तरह अच्छी लगती है तो मैं ऐसे ही आपको बता रही हूँ। फिर क्या करेंगे, हमें उसमें paneer को भी फ्राई कर लेना है और इसे भी निकाल लेना है। Paneer फ्राई होने के बाद हमें डाल देना है उसमें एक और चम्मच, छोटा चम्मच घी और करी पत्ता, rayi, अदरक डालने के बाद हल्का सा सौटे करेंगे और सारी सब्जियों को डाल देंगे। सारा प्रोसेस मैं स्लो फ्लेम में ही कर रही हूँ, फ्लेम को बिल्कुल मीडियम या हाई नहीं कर रही हूँ। अगर आपका कढ़ाई थोड़ा मोटा हो तो आप मीडियम कर सकते हैं, हाई फ्लेम में नहीं करें, नहीं तो सब्जियाँ पकती नहीं हैं। उसके बाद नमक हल्दी डालकर अच्छे से सब्जियों को चलाकर हमें इसे ढक देना है। तब तक ढकना है जब तक ये पक ना जाए, पर बीच-बीच में इसे चलाते ज़रूर रहें जिससे सब्जियां जले ना।
फिर हम क्या करेंगे, जब तक सब्जियाँ पक रही है हमें इस तरह का एक बर्तन ले लेना है जिससे आटा चालते हैं। मैं वही चालनी यूज़ कर रही हूँ, उसी में मैंने पोहा डाल दिया। नीचे एक बर्तन लगा लेना है और क्या करना है, धीरे धीरे सारे पोहे को धो देना है, जिससे पोहे की गंदगी निकल जाती है, पोहा अच्छे से चारों तरफ से धुल जाता है। और इससे क्या होता है, नीचे में जाली लगा लेने से पानी एक्स्ट्रा निकल जाता है, तो एक समान पोहा धुल भी जाता है और थोड़ी देर में ये जल्दी फूल भी जाता है। तब तक हम क्या करेंगे, सब्जियों को चेक करेंगे। सब्जियां पक गई हैं तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एक छोटा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा मैं यहाँ पर पास्ता मसाला यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहें यहाँ पर मैगी मसाला डाल सकते हैं या फिर आप सांभर मसाला भी डाल सकते हैं। सांभर मसाला से भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, पर मैं यहाँ पास्ता मसाला यूज़ कर रही हूँ, इससे भी काफ़ी अच्छा स्वाद आता है, बच्चे काफ़ी पसंद से खाते हैं। उसके बाद हमें डाल देना है इसमें पोहा जो हमने अच्छे से धोकर रखा था, अच्छे से फूल चुका था। उसके बाद हमें इसमें डाल देना है paneer जो हमने फ्राई करके रखा था। नमक पोहे के अनुसार डालेंगे क्योंकि सब्जियां में पहले से नमक थी, और अच्छे से मिला देंगे। फ्लेम को ऑफ करके एक चौथाई मैंने नींबू का रस भी डाल दिया, जिससे काफ़ी चटपटा स्वाद आता है। आप चाहे थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे चाट मसाला नहीं यूज़ कर रही हूँ। और फिर आपको सर्व कर देना है प्लेट में। प्लेट में सर्व करने से पहले ऊपर से आपको डाल देना है फ्राई किया हुआ मूंगफली, जिसको तेल में छिलकों के साथ ही मैंने फ्राई कर लिया था। और फिर आपने hari mirch को जो फ्राई करके रखी थी उसे भी डाल ऊपर से रख देना है, जिससे अगर किसी को तीखा जिस हिसाब से पसंद हो उस हिसाब से खाएंगे, देखने में भी अच्छी लगती है और तीखा इसका काफ़ी अच्छा रहता है। अगर आप hari mirch कट करके डाल देंगे तेल में फ्राई करके, वो भी रहेगा, या पेस्ट भी डाल सकते हैं, पर मैं इस तरह ही बनाती हूँ। अगर आपको hari mirch खाना है तो खाएं या ना खाएं, ये आपकी मर्जी है। और आपका पोहा भी काफ़ी अच्छा बनकर तैयार होगा। इस तरह आपका ज़बरदस्त पोहा बनकर तैयार है। इस बार एक बार इस तरह ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगे लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे प्रोत्साहित करता है। मैंने वीडियो अच्छी बनाई। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप सब खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय भारत, जय हिंद। Thank you.